तो आज के वड़े में हम देखने वाले हैं अहुजा का ड्राइवर यूनिट जिसका इसमें अहुजा का ड्राइवर यूनिट है ओरिजनल वाला 40 वार्ड जो की AU40XT इसका मोडल नंबर है तो इस वाले ड्राइवर यूनिट का हम यहाँ पर वह स्कोईल डाइफराम जो हम बो जो कि स्क्रू ड्राइवर हम बोलते हैं तो हमें एक स्क्रू ड्राइवर चाहीए एक अहुजा का ड्राइफरम चाहीए जो की AU40XT और AU50XT दोनों में यह लग जाता है इसका प्राइज ड्राइफराम का जो प्राइज है वो एक सो छे रुपया MRP प्राइज RAYS है मार्केट म आपको 100 रुपया में मिल जाता है तो 100 रुपया यह आपका प्राइज पढ़ने वाला है original Ahuja का diaphragm अगर अब लेते हैं तो 100 रुपय में आपको मिल जाएगा अब हम वही बात कर लेते हैं कि Ahuja AU40XT अगर हम इसमें लगाते हैं तो कैसे लगाएंगे फिलाल unboxing भी आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से डबा में pack होता है और कुछ इस प्रकार से डाइफराम होता है और Ahuja का इसमें branding होता है जो की original का पहचान होता है voice coil भी आप देख सकते हैं copper का voice coil इसमें होता है जो की काफी अच्छा देखने में लगता है और काफी टिकाओ भी होता है और आप अगर अच्छे से यूज करते हैं तो आपका driver unit है वो कभी जलेगा नहीं ये मेरा चार साल के बाद एक बार जला हुआ है तो ये continue बजने के करण कभी कभी जल जाता है जो की जादा sound में बजाने से होता है पर यहां से आपको screw जो है आपको 8 screw open करना होगा जो की 4 screw आप खोलेंगे तो magnet के साथ आपको बाहर निकल जाएगा जैसे कि हम आपको दिखाने वाले हैं तो यहां पर कुछ चिपक जाता है क्योंकि इसमें rubber होता है और यह first time खुल रहा है फिलाल जो की मैं आपको बता दूँ तो कुछ इस परकार से इसका magnet होता है अंदर और अंदर कुछ यहां पर mechanism लगे हुए है जो की बहुत सारी चीज लगे हुए है transformer होगे रहा जो की इसको सुलोम से 100 volt बनाता है जो की transformer होगे रहते हैं तो यहां से इसको 4 screw open करेंगे हम तो यहां से अगर इसको open करते हैं तो हमारा जो magnet है वो अलग-अलग हो जाएगा और वो इसको इसको इल भी निकल जाता है तो यह आप देख सकते हैं कुछ इस परकार से है magnet पुड़ा अलग हो जाता है और यहां से आपको left और right ने मतलब L1 और L2 यहां पर आपको देखने को मिलेगा फिलाल तो आप वो इसको इल देख सकते हैं burn हो चुका है मतलब जल चुका है और यहां पर इसको निकाल लेंगे पहले कुछ इस परकार से निकाल लेंगे और यहां पर इसमें clip होता है जो कि इसमें solding करने का कोई भी जूरूत नहीं है आप कहीं भी इसको change कर सकते हैं बस आपको एक screw driver की जूरूत पड़ेगी आप कहीं भी इसको कर सकते हैं मतलब इसको डाल सकते हैं आसकते हैं तो कुछ इस परकार से हम निकाल लेंगे इसको और plus minus का connection जो रहेगा वो मैं आपको बताने वाल हूँ कि plus minus का connection हम कैसे करेंगे लाल आप देख सकते हैं magnet में यहां पर जलने का यहां पर निसान हो गया है जो कि धुआ टाइप से magnet को भी हमें काफी अच्छे तरीके से साफ करना होगा और इसको भी जो इसका plate है उपर वाला इसको भी निकाल करके हम इसको साफ कर लेंगे जो कि काफी अच्छी तरीके से work करें हमारा और paper हमें एक लेना है जो कि आप कोई भी paper पतला वाला ले सकते हैं उसको एक बार fold करके उसमें जब अंदर लगाएंगे तो इसमें से जो है थोड़ा बहुत कच्रण टाइप से निकलता मतलब rush टाइप से जो कि उसका oil जब burn हो जाता है उसका जो भी part है वो अंदर रह जाता है तो उसको आपको काफी अच्छे से साफ कर लेना है जितना अच् हम यहाँ पर इसमें लगाने वाले हैं voice coil मतलब कि इस type से हम लगाएंगे जो कि पहले तो इसका हम connection करेंगे इसका connection कैसे करेंगे वो हम देखेंगे पहले तो यहाँ पर देखेंगे l1 लिखा हुआ है और डाइफराम में भी L1 लिखा हुआ है जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं और इधर आप देखेंगे तो L2 लिखा हुआ है और इधर भी L2 लिखा हुआ है तो उसको हम यहाँ पर सीधा कुछ इस प्रकार से लगा देंगे L1 L1 और L2 L2 कुछ इस प्रकार से मैचिंग हो जाता और हमारा जब यहां पर terminal socket हमारा लगाने का जब बारी आता है, तो हमें लगाना है L1 में plus लगाना है, जो कि आप खोलने समझे भी आप देख सकते हैं, ध्यान से, फिलाल आप देखेंगे तो L1 में पलस होता है जो कि यहाँ पर इसमें green भी आपको देखने को मिल रहा होगा और L2 में आपका black wire लगेगा तो कुछ इस प्रकार से आपका connection होगा देन यहाँ पर magnet को काफी सही तरीके से हम इसमें लगाएंगे और screw का यहाँ पर holes जो है उसको हम बराबर में रखेंगे यहाँ पर इसमें screw है वो हम यहाँ पर 4 screw पहले लगाएंगे इसको tight करेंगे और tight करने के बाद 4 तरफ से हम पहले हलका हलका tight कर लेंगे ज्यादर tight नहीं करेंगे उसको पहले हम फिर बाद में जो है थोड़ा बहुत tight कर लेंगे मतलब कुछ इस परकार से हम tight करने वाले हैं और फिर यहाँ पर जो आपका voice coil या फिर diaphragm जो है भूजा unit में यहाँ पर लग गया है मतलब यह complete हो चुका है लगबग 80% अब यहाँ पर हमारा काम यह है कि हम इसको चार screw से tight करेंगे फिर आपको मैं sound check भी कराने वाला हूँ तो यहाँ पर कुछ इस परकार से हम चार screw इसमें लगा देते हैं side side में जो screw जिसका है उसी में हम लगाएंगे change screw हम नहीं करेंगे क्योंकि अलग अलगी screw टाइप से है और इसमें side side में जो screw लगते हैं उसमें वासर नहीं होता है और बीच में जो 4 screw लगा हुआ है उसमें वासर भी है तो उसको आप ध्यान से लगाईएगा काफी अच्छे तरीके से तर कुछ इस परकार से हम थोड़ा थोड़ा tight कर लेंगे फिर बाद में जो है चारो तरफ हम इसको घुमा करके tight करेंगे मतलब थोड़ा अच्छे तरीके से उतना भी ज्यादा नहीं लेकिन थोड़ा सा tight कर लेंगे ज्योंकि हम यहाँ पर इसका जो कभी भी हम लगाते हैं यूनिट को बाहर तो हमारा पानी वगेरा जो है ना इसमें जा सके क्योंकि इसमें रबबर भी होता है और यह waterproof भी होता है और कुछ इस परकार से हमारा जो है complete हो चुका है और यहाँ पर हम इसका sound check कर लेते हैं फिलाल आज की वीडियो में बस इतना है था वीडियो का इसा लगा निचे कमेंट बक्स में बताएगा और आप भी आप अपने घर में अहुजा यूनिट को कुछ इस परकार से diaphragm coil change कर सकते हैं चले मिलता है अगले वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद वन्दे मातरम तक के लिए जय हिंद वीडियो में तक के लिए जय हिंद वीडियो में